हाई गैस आज मैं आप लोगों को यह वीटा मेगास का अन्बोक्सिंग करके दिखाता हूँ यह ट्रूइन वान लेप्टॉप है जैसे कि आप देख पार है यह एबिटा का मेगास ट्विन वन लेप्टॉप है और इसका प्रोसेसर है इंटल का सेलोरन प्रोसेसर रेम होगा इसमें 4GB का और स्टोरेज है 64GB इसका डिस्प्ले है फुल इसडी आईपिएस डिस्प्ले तो चलिए मैं इसको अभी अन्बॉक्सिंग करता हूँ पैकेटिंग बहुत अच्छा है तो मैं लेप्टॉप निकल लिया और देखिए इसका लुक्स कलर कलर बहुत अच्छा है यह बैसिकली चार कलर में आता है तो देखते हैं अभी अंदर में क्या है बॉक्स का लेप्टॉप के अलावा यह होगी आपका मेनियल बुक और यहाँ पर है इसका एड़ॉप्टर इसका एड़ॉप्टर भी दो पार्ट में आता है यह आप सपाइट कर पाएंगे अभी हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या के पॉर्ट से यह हो गया आपका पावर बॉट्वन और यह हो गया आपका 3.5 mm जेक है जिससे आप गाना सुन पाएंगे और यह हो गया यह हो गया इसडी पोर्ट एसडी का स्लोट और यह है आपका यूस्पी पोर्ट और यह लाश्ट वल हो गया आपका डीसी पावर सप्ले में तब को चार्जिंग लगाने का पोर्ट है यह और दूसरे तोरफ आपको यह स्पीकर मिल जाएगा कि मैं आपको पहले बताया यह ट्वीन वान लेप्टॉप है यह आपका क्यूबोर्ड जो है और फोल्ड हो जाएगा और लेप्टॉप की तरह हो जाएगा यह स्क्रीन टाज भी है और आभी यह बूटिंग अप हो रहा है आभी थुरा टाइम लागेगा इसको बूटिंग यह आपको सोसना नहीं परेगा यह जो बेक साइड है इसको पूल कर लेंगे उसके बाद आप यह स्टेंड कर पाएंगे देखिए यह बिल्कुल लेप्टॉप की तरह लग रहा है आप लेप्टॉप के जैसा यूज कर पाएंगे देखिए यह पूरा फोल्ड भी हो गया अब यह टेप के जैसा यूज करवाएंगे इसका स्क्रीन भी रोटिट होता है लेकिन यह बोटिंग अप हो रहा है कॉम्प्लिट होने का बाद स्क्रीन भी रोटिट हो जाएगा इसका जो कीबोर्ड है वो आप सेपारिट कर सकते हैं यह डिटेचिवल कीबोर्ड दिया हलका सा पूल करेंगे वो निकल जाएगा कीबोर्ड को सपारिट करने के बाद भी आप यह इसको स्टेन कर पाएंगे इसको पूल कीजिए उसके बाद फिर एगन स्टेन करके आप मोबी बगरा कुछ भी देख सेकते हैं नॉर्मल वीडियो अभी हम लोग देख लेते हैं इ 23,490 रोपीज यह आपको ओफर में मिल जाएगा 18,000 में और इसका कीबोर्ड भी आसानी से अटाच हो जाता है यह मेगनेटिक है टाच करते हैं आपका देखिये लग जाता है इसका स्क्रीन से यह 11.16 प्रोसेसर सेलेरोन ऑपारिटेंग सिस्टेम उंडोस 10 64GB स्टोरेज यह और 4GB रेम है इसका केमिरा मे वी इवेलेवल है इसका व्यटो फुली ऑन हो गया है तो चलिए इसका कैमरा भी हम लोग देख लेते कैसा है तो स्टार्ट मेनू में हम लोग क्लिक किया और केमिरा को वन कर दिया यह देखिए केमेरा का क्वालिटी अच्छा है और वीडियो क्वालिंग के लिए बिलकली सही है एच्डी क्वालिटी का केमेरा है बेक साइड का है यह अब फ्रॉंड भी देख लिया थेंक्यू फॉर वाचिंग मिलते आगले वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई